दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पशुपालन निगम लिमिटेड में आई एक बड़ी भर्ती के बारे में, जहां पे 1343 पोस्ट के लिए जो है वैकेंसीज निकाली गई है। अगर आप इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई करते हैं तो किसी भी तरह का कोई एग्ज़ाम आपसे नहीं लिया जाएगा। जी हाँ, सीधी भर्ती होने वाली है। किस तरह की भर्ती होने वाली है, कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है एंड इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप आवेदन कर सकते हैं। अगर आप 10th 12th graduate हैं, आप सभी को जो है ये मौका मिलने वाला है। तो पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ। इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। एंड अगर आप नए हो, हमारे चैनल पे पहली बार आए हो, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हो, तो इसी तरह की नई नई जॉब्स की अपडेट पाने के लिए चैनल को subscribe जरूर करें एंड subscribe करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वैकेंसी आएगी, notification सबसे पहले आप तक पहुँच पाएगा। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के मैं आप लोगों को सबसे पहले उस ऑफिशियल notification को दिखाना चाहूँगा, जहाँ पे पशुपालन निगम लिमिटेड की तरफ से जो notification रिलीज़ की गई है, फिर उसके बारे में हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं। दोस्तों, ये ऑफिशियल Website है पशुपालन निगम लिमिटेड का एंड इसको मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए यहाँ से मिल जाएगा। आप आराम से इस Website को चेक करके आराम से पढ़ सकते हो, फिर उसके बाद अप्लाई कर सकते हो। तो इसके बारे में आप लोगों को बाद में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। इस Website का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप एक बार चेक जरूर कर लेना। फिलहाल मैं आप लोगों को उस notification के बारे में बताने वाला हूँ, उस वैकेंसीज़ के बारे में बताने वाला हूँ, जहाँ पे पोस्ट की बात की गई है, Salary की बात की गई है, एज क्राइटेरिया की बात की गई है। तो चलो हम उस, उस ऑफिशियल notification पे चलते हैं। दोस्तों, ये आप ऑफिशियल notification देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ आप लोगों के सामने ताकि आप लोग आराम से देख पाएँ। यहाँ पे आप सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे दो पेज का notification रिलीज़ किया गया है। पेज नंबर वन है जिसके बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन बताया गया है एंड यहाँ पे बात की गई है पोस्ट की। यहाँ पे बताया गया है कि निगम द्वारा निम्न पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन आमंत्रित एक से अधिक सेवाओं के लिए अलग-अलग आवेदन प्रस्तुत करें। रिक्त पदों की संख्या में कमी या वृद्धि की जा सकती है। यानी जो टोटल जो है छः तरह की वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें जो है आप एक पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, दो पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। डिपेंड आप पे करता है कि कितनी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट जो है 1343 बताई गई है। ये 1343 डिपार्टमेंट की तरफ बढ़ा भी, बढ़ाया भी जा सकता है और कम भी किया जा सकता है। अब हम बात कर लेते हैं पोस्ट की। नंबर वन पोस्ट में जो है यहाँ पे कौशल केंद्र प्रभारी है, जहाँ पे पोस्ट की संख्या है 97। एज क्राइटेरिया यहाँ पे चौबीस, पच्चीस से पैंतालीस के बीच मांगा गया है एंड आवेदन शुल्क जो है यहाँ पे नौ सौ चौवालीस रुपये लगने वाला है। Salary की बात करें तो अठारह हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगा। अगर हम बात करें पोस्ट नंबर सेकंड की, तो पोस्ट नंबर सेकंड में है कौशल विकास अधिकारी, 188 पोस्ट के लिए वैकेंसीज है। एज क्राइटेरिया 21 से 45। आवेदन शुल्क की बात करें तो आठ सौ छब्बीस रुपये लगने वाला है। Salary की बात करें तो पंद्रह हज़ार रुपये आपको पर मंथ दी जाएगी।
नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे कौशल प्रवेश सलाहकार, पशुपालक जो है उन्नति केंद्र सलाहकार, कार्यालय सहायक, यहाँ पे तो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग सैलरी है, अलग अलग क्राइटेरिया है और अलग अलग फॉर्म फीस पे करना है। तो यहाँ पे आठ हज़ार से लेके अट्ठारह हज़ार के बीच सैलरी होने वाली है। आप अपने क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कुछ कंडीशंस के बारे में। ऑनलाइन आवेदन पत्र में जो समस्त वांछित सूचना अंकित करें, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको डालना होगा। अब क्वालिफिकेशंस की बात कर लेते हैं। कौशल केंद्र प्रभारी के लिए आप अप्लाई करते हैं तो आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। कौशल विकास पदाधिकारी के लिए करते हैं तो किसी भी विश्वविद्यालय में स्नातक होनी चाहिए, ग्रेजुएशन होनी चाहिए। एंड अगर आप बारहवीं पास हैं तो आप कौशल प्रवेश सलाहकार के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको प्रायोरिटी दिया जाएगा। पशुपालक उन्नति के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं तो। कार्यालय सहायक के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं तो, अगर आपकी टाइपिंग अच्छी है। एंड और भी योग्यताएं मांगी गई है अलग अलग पोस्ट के लिए, जिसके बारे में आप जान सकते हैं। तो ये हो गया पेज नंबर वन। अब मैं पेज नंबर टू को जो है ओपन करना चाहूँगा ताकि आप लोग क्लियरली समझ पाएँ। अब पेज नंबर टू देख सकते हैं, notification का ही पेज नंबर टू है। यहाँ पे बात की गई है श्रेणी अनुसार कार्य दायित्व, यानी कौन कौन सा काम करना होगा केंद्र पर, आपको इसके बारे में बता दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हो। सपोज करो अगर आप कौशल विकास पदाधिकारी के लिए अप्लाई करते हो तो ग्राम स्तर पशुपालन व्यवसाय को बढ़ावा देने हेतु कौशल विकास कार्यक्रम का प्रचार प्रसार करना होगा तथा केंद्र पर जो है लक्ष्य अनुसार प्रवेश करना होगा। इस तरह की जो है आपको काम होने वाला है। कौशल प्रवेश सलाहकार का, पशुपालक का, अलग अलग जो भी पोस्ट है उसके अलग अलग जो है उसका काम होने वाला है। चयन प्रक्रिया के बाद बात कर लेते हैं सिलेक्शन कैसे होगा और अप्लाई कैसे कर पाएंगे। देखो ऑनलाइन आवेदन आपको फॉर्म फिलअप करना है, पूरे फॉर्म को फिलअप करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। चयन प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। आवेदन प्राप्त जो पत्र है प्राप्ति के पश्चात फॉर्म में भरी गई जानकारी के आधार पर अगले चरण के लिए चयन किया जाएगा। चयनित करने के पश्चात आपकी ईमेल आईडी पर अनुबंध भेजा जाएगा। जो भी आपका अनुबंध होगा वो आपके ईमेल आईडी पे भेज दिया जाएगा। एंड उसके बारे में और भी चीज़ें बताई गई है, आप इसको एक बार डिटेल्स में ज़रूर पढ़ लें। यहाँ पे बताया गया है कि पदों के अनुसार मूल शैक्षणिक जो दस्तावेज, पहचान पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र में सभी हस्ताक्षरित छायाप्रति प्रस्तुत करनी होगी। बौद्धिक जांच एवं साक्षात्कार में सफल करने वाले अभ्यर्थियों को द्वितीय प्रशिक्षण में भेजा जाएगा। और आप जो इंटरव्यू होता है अगर आप पास हो जाते हैं तो आपको ट्रेनिंग पे भेजा जाएगा। तो इस तरह की वैकेंसीज होने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, एक बार जाके चेक जरूर कर लेना। वीडियो कैसा लगा इसके बारे में जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक या शेयर नहीं किया तो लाइक भी करें, शेयर भी करें एंड चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर ये notification पढ़ना चाहते हो तो telegram का लिंक है, वहाँ से जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much.